नमस्कार। पार्टनर आपकी इज्जत नहीं करता, पार्टनर को अपनी वैल्यू कैसे समझाए, पार्टनर को अपनी अहमियत कैसे समझाए? पार्टनर आपको लोगों के सामने या आपको अकेले में आपको कुछ समझता ही नहीं, तो आखिर पार्टनर को अपनी वैल्यू कैसे समझाए, अपनी इज्जत कैसे समझाए, अपनी अहमियत कैसे समझाए? बहुत से लोग यही सोच सोच के रोते रहते कि आखिर मैंने ऐसा क्या किया, आखिर मेरे अंदर ऐसा क्या है जो सामने वाला मुझे इज्जत नहीं दे रहा है, सामने मेरी मेरी वैल्यू नहीं कर रहा है। बस वो अंदर ही अंदर मन में रोते रहते रहो, घुटन करते रहते। और अधिकतर लोगों की, अधिकतर गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड, अधिकतर जीवन साथी, सबकी यही प्रॉब्लम होती है कि पार्टनर मेरे को इज्जत नहीं देता है, मेरी अहमियत नहीं देता है, मेरे मेरी वैल्यू नहीं समझता है। पार्टनर को अपनी वैल्यू कैसे समझाएं? सबसे पहले तो ध्यान रखोगे, अपने को दोष देना बंद करो। बहुत से जने क्या करते हैं, पार्टनर वैल्यू नहीं कर रहा है, पार्टनर आपकी इज्जत नहीं कर रहा, तो वो अपने आप को दोष देते हैं, अपने आप में फॉल्ट निकालते हैं, अपने आप में मिस्टेक निकालते हैं कि यार मेरी कोई गलती है और वो मेरी गलती के कारण मेरा पार्टनर मेरी वैल्यू नहीं कर रहा है, मेरी इज्जत नहीं कर रहा है, मेरी अहमियत नहीं समझ रहा। ये सोच सोच कर रोते रहते हैं, अपने आप को दोष देते रहते हैं। वाई? क्या पता आपका कोई दोष ही ना हो, क्या पता आपका पार्टनर किसी और के साथ में सीरियस हो रहा हो, आपको क्या पता, you know कि व्हाट इज द रीजन. तो फिर आप अपने आप को दोष क्यों देते हो? सबसे पहले तो बिना फालतू के अपने आप को दोष देना बंद करें। आपको पता है कि यार आप कहीं गलत नहीं है, तो फिर आप अपने आप को दोष क्यों देते हो? अपने आप को दोष दे दे के घुट घुट कर रोते हो, घुट घुट कर मरते हो, ऐसा क्यों? सबसे पहले तो अपने आप को अंदर से स्ट्रोंग करें और अपने आप को दोष देना बंद करें। सबसे पहले तो यह फाइंड करें कहीं आपकी गलती तो नहीं है, आपकी गलती कारण से तो पार्टनर आपको वैल्यू नहीं दे रहा है। आपने फाइंड कर लिया आपकी कोई गलती नहीं है, आप बिल्कुल सही हो, तो फिर अपने आप को दोष देना बंद कर दो। सबसे पहले तो यह करो और रोना बंद करो और अपने आप को दोष देना बंद करो। सेकंड, दूसरा, उस पार्टनर से आप खुलकर बात करें। बिल्कुल आज का टाइम ये नहीं है, पुराने जमाने जब पुराने जमाने के टाइम में था कि पति पत्नी एक दूसरे से बात नहीं करते थे, ऊंचे ऊंचे बात नहीं, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड जो भी थे वो ऐसे बात नहीं। आज तो खुलकर बात करें, हर मैटर पर खुलकर बात करें अपने पार्टनर से। क्या बात है, आप मुझे सीरियस क्यों नहीं ले रहे, दूसरों के सामने आप मुझे इज्जत क्यों नहीं दे रहे, आप मुझे वैल्यू क्यों नहीं दे रहे। खुल के बात करें। अगर कोई बात होगी तो आपको पार्टनर आपको कहेगा कि इस कारण, दैट इज द रीजन, इस कारण से मैं तुमको वैल्यू नहीं दे रहा हूं, मैं आपको महत्व नहीं दे रहा। जो भी बात हो मन में न रखें, किसी भी रिलेटेड, रिलेशन से रिलेटेड, आपकी भावना से रिलेटेड, आपकी जॉब से रिलेटेड, आपसे सेक्स से रिलेटेड, आपके हर चीज से रिलेटेड खुलकर अपने पार्टनर से बात करें और कहे कि आखिर व्हाट इज द रीजन, क्या रीजन है। अपना सेल्फ रेस्पेक्ट बनाए रखें। पार्टनर हो या समाज हो या आपका बिजनेस हो या आपका जॉब हो, कहीं पे भी हो, अपना सेल्फ रेस्पेक्ट बनाए रखना। आपका पार्टनर है, आपका जीवन साथी है, आपका सब कुछ है, लेकिन क्या आप उसके सामने भी अपना सेल्फ रेस्पेक्ट खो दोगे? नहीं। किसी भी कंडीशन में, एनी सिचुएशन, किसी भी सूरत में अपना सेल्फ रेस्पेक्ट बनाए रखें। अगर आप ही आपका अपना सेल्फ रेस्पेक्ट नहीं बनाओगे तो सामने वाला आपका पार्टनर आपको रेस्पेक्ट कैसे करेगा, आपको इज्जत कैसे देगा, आपकी वैल्यू कैसे समझेगा? तो अपनी सेल्फ रेस्पेक्ट मत खोने देना, सेल्फ रेस्पेक्ट तो हमेशा बनाए रखना। अपने पार्टनर को पूछना क्या वह इस रिलेशन को लेकर सीरियस है। आजकल तो लिव इन का ट्रेंड चल रहा है, पति पत्नी बन के साथ में रहते हैं, ओरिजिनल पति पत्नी नहीं बनते हैं, बस पति पत्नी बन के साथ में रहते हैं, माँ बाप का ही रहते हैं, माँ बाप को लड़ झगड़ कर लिव इन में रहते हैं और थोड़े दिन बाद रिश्ता खत्म और वापस अपने घर पे, और पार्टनर अपने आप को रोता रहता है, अपने आप को दोष देता है। अगर आप लिव इन में रह रहे हो, अगर आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड हो या आप जो भी हो, तो अपने पार्टनर से बात करें कि क्या जो अपने बीच का जो रिलेशन है उसको लेकर आप सीरियस हो। हो सकता है कि वह आपके साथ में टाइम पास कर रहा हो, आपको क्या पता। हो सकता है कि वो आपसे लेकर उसकी सेक्स की जरूरत को पूरा कर रहा हो, आपको क्या पता। आपको उससे खुलकर बात करनी होगी, क्या वह इस रिश्ते को लेकर लंबा चलना चाहता है या फिर ऐसे ही आपके साथ में एंजॉय ले रहा है। आपको उससे खुलकर बात करनी पड़ेगी। अगर वो आपके साथ में ऐसे ही एंजॉय ले रहा है, अगर वो आपके साथ में ऐसे ही टाइम पास कर रहा है, तो वह आपको वैल्यू क्यों देगा, वह आपकी इज्जत क्यों करेगा? आप ऐसे आदमी को अपनी वैल्यू समझाकर क्या करोगे? सबसे पहले तो पूछे उससे, क्या तेरा और मेरा रिश्ता सीरियस है? आगे अपन इस रिश्ते को सीरियस करके आगे ले जा सकते हैं? तो यह बात तो पूछनी जरूरी होगी। क्या पता आपका पार्टनर आपके साथ एंजॉय कर रहा हो और आप भावनाओं में बहकर उसके साथ में एंजॉय कर रहे हो। आप तो सोच रहे हो मेरा रिश्ता मेरा लंबा चलेगा, हम जीवन भर साथ रहेंगे, और क्या क्या पता आपका पार्टनर तो आपके पास महीना, दो महीना, साल भर के लिए आया हो, एंजॉय के लिए आया हो। तो उससे पूछे कि क्या आप इस रिलेशन को लेकर सीरियस हैं?
पार्टनर को छोड़ जाने का डर मन में मत रखना। बहुत से जने क्या करते हैं, पार्टनर के साथ में निभाते रहते हैं, बस उनका डर रहता है कि मेरा पार्टनर मुझे छोड़ के चले जाएगा तो मैं क्या करूंगा, अंदर ही अंदर रोते रहते हैं और पार्टनर की आदतों को सहते रहते हैं, अंदर ही अंदर रोते रहते हैं। सबसे पहले तो अपने मन से इस डर को निकाल देना कि पार्टनर छोड़ के जाए तो जाने दे, मैं अकेला जिंदगी गुजार लूंगी, मैं अकेला जिंदगी गुजार लूंगा। पार्टनर के छोड़ जाने का डर मन में मत रखना। पार्टनर के छोड़ जाने का मन का जो डर रहेगा ना अंदर, वो बस आप बस सहते रहोगे और आप रोते रहोगे और आप सामने अपने पार्टनर की गंदी आदतें भी आप सहते रहोगे और आप रोते रहते। तो ऐसा डर मन में मत रखना, अगर वो छोड़ के जाए तो जाने देना, लेकिन उसके पीछे पीछे मत भागना। पार्टनर की हां में हां ना मिलाए। पार्टनर कभी-कभी हो सकता है कि वो गलत भी हो, तो गलत हो तो आप उसके साथ हां में हां मत मिलाना। वो कहेगा गलत तो आप भी गलत, वो कहेगा तो सही तो आप भी कहोगे सही नहीं। अपने पार्टनर को सही रास्ते पर ले जाना आपका फर्ज होता है, आपका दायित्व होता है, आपकी ड्यूटी होती है। उसकी हां में हां कभी मत मिलाना। अगर वो गलत है तो कहना कि आप गलत हो, और अगर वो सही है तो आप कहना कि सही हो। तो ये कुछ बातें आप नोट कर लें, ये बातें आपको समझाएगी और आपका पार्टनर आपकी वैल्यू करने लगेगा अगर ये बातें अगर आप कुछ सीरियसली लोगे।